प्यारे बच्चों नमस्कार, राधे राधे, जय श्री कृष्णा। आप सभी बच्चों का Ashoka the exam guru पर हार्दिक स्वागत और अभिनंदन। मैं हूं विजय मौर्य। बच्चों आज हम Average की ट्रिक नंबर वन देखेंगे। आप सभी बच्चे जानते हैं कि Average में कई सारी तरह की ट्रिक होती हैं जो बच्चों को कम समय में आसानी से प्रश्नों को हल करने में सहायता करती हैं। तो बच्चों Average की ट्रिक नंबर वन जानेंगे, जिसमें आज हम प्राकृतिक संख्याओं का औसत कैसे निकाला जाता है, सम संख्याओं का औसत कैसे निकाला जाता है, विषम संख्याओं का औसत किस तरह से निकाला जाता है। तो बच्चों आइए प्रश्नों को देखते हैं। तो जो पहला प्रश्न बच्चों आप देख पा रहे हैं जिसमें बोला गया है प्रथम 40 विषम संख्याओं का औसत ज्ञात कीजिए। तो बहुत आसान सी ट्रिक होती है बच्चों, प्रथम 40 विषम संख्याओं का औसत पूछा गया है। तो जब भी प्रथम शब्द लगा हो और विषम संख्याओं का औसत पूछा जाए तो जितनी संख्याएं होती हैं बेटा उतना ही आंसर होता है। तो मैं इस सवाल का आंसर कह सकता हूं, अगर 40 विषम संख्याएं बच्चों तो इसमें 40 ही औसत होगा। जैसे कि बच्चों अगर मैंने कहा कि 35 विषम संख्याएं हैं, प्रथम 35 विषम संख्याओं का औसत कितना होगा, तो उसमें बच्चों Average कितना होगा, 35 ही होगा। मैंने कहा प्रथम 99 विषम संख्याओं का औसत कितना होगा, तो उसमें 99 ही होगा। इसका मतलब ये होता है अगर प्रथम शब्द लगा है और विषम संख्याओं का औसत पूछा जाए बच्चों तो जितनी संख्याएं होती हैं उतना ही आंसर होता है। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं बच्चों। नेक्स्ट क्वेश्चन बच्चों क्या है, प्रथम उनचास सम संख्याओं का औसत ज्ञात कीजिए। तो पिछला प्रश्न बच्चों विषम संख्याओं का था, अब ये प्रश्न हमारा सम संख्याओं का है। तो बच्चों सम संख्याओं में क्या होता है, इसमें पूछा गया प्रथम उनचास सम संख्याओं का औसत। तो जब भी प्रथम शब्द लगा हो और सम संख्याओं की बात करें तो जितनी संख्याएं दे रखी होती, होती हैं बच्चों उसमें एक जोड़कर आप सीधे आंसर बना सकते हो। तो अगर प्रथम उनचास सम संख्याओं की बच्चों बात कर रहे हैं तो उसमें एक जोड़ दीजिएगा, आंसर कितना हो जाएगा 50। तो ये हमारे प्रश्न का आंसर होगा। अगर मैं एक आध एग्जाम्पल और लूं, मान लीजिए बच्चों मैंने कहा, मैंने कहा 150, प्रथम 150 सम संख्याओं का औसत कितना होगा, तो आप कहेंगे बच्चों बहुत आसान तरीके से कह पाओगे 151। इसमें एक जोड़ देना होता है और सीधे सीधे आंसर बन जाता है। बच्चों एक नेक्स्ट प्रश्न, अगर हम प्राकृतिक संख्याओं की बात करें, प्राकृतिक संख्याओं का औसत किस तरह से निकलता है बच्चों, सवाल क्या है, प्रथम 50 प्राकृतिक संख्याओं का औसत ज्ञात कीजिए। तो प्राकृतिक संख्याओं का औसत निकालने के लिए बहुत आसान सी ट्रिक ध्यान रखेंगे बच्चों, जितनी संख्या होती है उसमें एक जोड़कर बच्चों दो से भाग कर देते हैं। तो इसमें 50 संख्याएं हैं तो 50 लिख दीजिएगा और इसमें एक जोड़ो बच्चों कितना होगा, 51 होगा, और उसको दो से भाग करोगे बच्चों तो 25 पॉइंट कितना होगा, 5 होगा। ये प्रश्न का आंसर हो जाएगा। इसी तरह से अगर मान लीजिए मैं एक आध एग्जाम्पल और ले लूं, मैंने कहा प्रथम 40 प्राकृतिक संख्याएं बच्चों, तो इसमें क्या होगा बच्चा, कितना करोगे, कित, कैसे लिखोगे इसको, 40 और एक कितना होगा बच्चा 41 और अपॉन कितना हो जाएगा 2। तो 41 को 2 से भाग करेंगे बच्चों तो 20.5 होगा। क्या आप इस बात को समझ पा रहे हैं? एक एग्जाम्पल बच्चों और ले लीजिए। जैसे मैंने कहा प्रथम 26 प्राकृतिक संख्याओं का औसत कितना होगा बच्चों, तो उसमें 26 में एक जोड़ोगे और 2 से भाग करोगे तो आपका आंसर कितना हो जाएगा 27 बटे दो, तो आपका आंसर होगा 13.5। क्या आप इस बात को समझ पा रहे हैं? तो अगर बच्चों आपसे प्रश्न पूछा जाए विषम का, तो जितनी संख्या है उतना आंसर होता है। अगर आपसे पूछा जाए सम का, तो सम में बेटा जितनी संख्या होंगी उसमें एक जोड़ दो आंसर बन जाता है। अगर आपसे प्राकृतिक का Average पूछा जाए तो उसमें एक जोड़कर दो से भाग कर देते हैं और यहाँ से हमारा प्राकृतिक संख्याओं का औसत बन जाता है। तो बच्चों उम्मीद है इस छोटी सी वीडियो की सहायता से प्राकृतिक संख्याओं, सम संख्याओं और विषम संख्याओं का औसत निकालने में आपको हेल्प मिलेगी। बच्चों इसी तरह की ट्रिक्स के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। अगर वीडियो पसंद आई तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और कमेंट सेक्शन में जरूर बताइए कि आपको वीडियो कैसी लगी। मिलते हैं बच्चों अगली ट्रिक में। सभी बच्चों का धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।